जय Jinendra, welcome back to the baker's town. आज हम बनाने जा रहे हैं oreo pudding, जिसके लिए हम लेंगे ओरियो बिस्किट्स और उसके हम छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे। छोटे छोटे पीसेस करने के बाद अब हम इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। ये ग्राइंड हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे one teaspoon butter. Melted butter हम यूज़ करेंगे यहाँ पर और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद वापस हम एक टीस्पून मेल्टेड बटर ऐड करेंगे और अच्छे से वापस से मिक्स करेंगे। ये अब हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसे पाँच मिनट के लिए रूम टेम्परेचर पर छोड़ देंगे। उसके बाद हम आप एक बॉक्स लेंगे। मैंने यहाँ एक प्लास्टिक का बॉक्स लिया है। इस बॉक्स के अंदर हम इसे डालेंगे। डालने के बाद अब हम स्पून की हेल्प से इसे प्रेस करते जाएँगे और इक्वल करेंगे पूरे बैटर को। इक्वल करने के बाद अब आप देख सकते हैं ये हमारा रेडी होने वाला है और रेडी होने के बाद जैसे ये रेडी हो जाएगा मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी। ये सेट होता है तब तक हम लेंगे एक पैन में मिल्क और मिल्क के अंदर हम ऐड करेंगे टू टीस्पून शुगर। शुगर ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे one teaspoon cornflour. Cornflour add करने के बाद अब हम इसे फुल फ्लेम पर चलाएंगे। मिल्क और ये कितनी क्वांटिटी में लेना है ये मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है, आप उसमें से देख सकते हैं। अभी अच्छे से ठीक हो चुका है, हम गैस बंद कर देंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद अब हम इसमें मिलाएंगे 50 ग्राम white chocolate और इसे अच्छे से मिक्स करके मेल्ट करेंगे। और यहाँ ध्यान रखें चॉकलेट मिक्स करने के पहले कि दूध एकदम ज़्यादा ठंडा भी ना हो जाए, हल्का सा गुनगुना हो और उसमें चॉकलेट मिक्स कर दे ताकि वो अच्छे से मेल्ट हो सके। चॉकलेट को अच्छे से पूरी तरीके से मेल्ट करें। आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारी चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब मैं इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए रख दूँगी। यहाँ मैंने एक पैकेट ओरियो बिस्किट लिए जिसके छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं। अब ये हमारा ठंडा हो चुका है, इसके अंदर मैं इन पीसेस को ऐड कर दूँगी और ऐड करने के बाद थोड़ा सा इसे अच्छे से हिलाएंगे। यहाँ ध्यान रखें कि पूरी तरीके से ठंडा होने के बाद ही हम बिस्किट को ऐड करें।
इसे मिक्स करने के बाद अब हमने जो बॉक्स सेट होने के लिए फ्रिज में रखा था, उसके अंदर हम इसे डाल देंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसे सेम इक्वल करेंगे। ये हमारा इक्वल हो चुका है। अब हम यहाँ लेंगे गनाश। मैंने dark chocolate कंपाउंड का गनाश यहाँ बनाया है और वो गनाश मैं यूज़ कर रही हूँ। मैंने यहाँ पर इसे सेट नहीं किया था। आप चाहें तो इसे पहले 15 से 20 मिनट अच्छे से सेट करें, उसके बाद उस पर गनाश स्प्रेड करें। गनाश स्प्रेड करने के बाद अब हम गार्निशिंग के लिए ओरियो बिस्किट का यूज़ करेंगे। आप चाहें तो बिस्किट के पीसेस लगा सकते हैं और चाहें तो इसे ग्राइंड करके भी इस पर स्प्रेड कर सकते हैं। अब हम इसे फ्रीज़ में तीन से चार घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। ये हमारा सेट हो चुका है और हमारी oreo pudding रेडी है। आप भी इसे ट्राई करें और अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।